हलो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है हमारे आर्गिटेक्चर चैनल ग्रीस आर्गिटेक्चर पर दोस्तो आज हम बात करेंगे 20 फिट वाई 45 फिट प्लोट साइज प्लानिंग के बारे में तो फ्रेंट्स इसको हमने तू भी आज के बिद कार परकिंग प्लांग क्या जो कि हमने कार के हिसाब से एंट्री रखी हुई है जैसे ही आप घर के अंदर एंट्री करते हैं आपके लिए इस्टियर केस और कार परकिंग का एरिया एक साथ दिया हुआ है यहां से यह हमारा इस्टियर केस साड़े तीन फिट का फर्स्ट फ्लोर के लिए जाएगा और के नीचे हमारी कार परकिंग रहेगी यहां से आप एंट्री करते हैं तो इस तरब यह हमारा ड्राइंग रूम रहेगा यह आप देख सकते हैं यह हमारा ड्राइंग रूम है नौ फिट दो इंच वाई दस फिट तीन इंच का यह सिटिंग है यहां हमारा यह बिंडो वेंटिलेशन के लिए यह हमारा टीवी यूनिट है फिर आप यहां से एंट्री करेंगे तो आप आजाएंगे सिधर लॉबी एरिया में यह हमारा लॉबी एरिया रहेगा 12 फिट 4 इंच बाई 9 फिट का यह हमारा डैनिंग टेवल है इस तरफ यह हमारा OTS है और इस OTS से आप जाएंगे यहां common toilet में 5 फिट 3 इंच बाई 5 फिट 10 इंच का यह हमारा common toilet है और common toilet का ventilation इस OTS में दिया हुआ है यहां से आप आगे बढ़ते हैं इस तरफ यह हमने kitchen plan क्या हुआ है 6 फिट बाई 7 फिट 6 इंच का यह हमारा gas stop है इस तरफ यह हमारा sink है ventilation के लिए यह हमारा window रहेगा फिर आप यहां से आगे बढ़ेंगे तो यह हमारा पहला bedroom रहेगा 9 फिट 1 इंच बाई 12 फिट का यह हमारा bed है यहां हमारा tv unit का point है यह हमारा wardrobe है कपड़े बागर रखने के लिए और bedroom के ventilation के लिए यह हमारा window रहेगा क्योंकि पीछे की side हमने open passage दिया हुआ है यह 3 फिट का throw out open passage रहेगा तो इस passage में जाने के लिए हमने bedroom से gate दिया हुआ है तो आप यहां जा सकते हैं इस open passage में आप अपना washing machine रख सकते हैं कपले सोका सकते हैं other utility purpose से आप इसको use कर सकते हैं और इस passage में इस side हमने एक WC plan किया हुआ है 4 फिट वाई 3 बढ़ेंगे दूसरे bedroom की ओर यह हमारा दूसरा bedroom है 9 फिट एक इंच बाई 12 फिट का यह हमारा bed है और यह tv unit है यह हमारा wardrobe रहेगा पीछे जाने के लिए यह same gate रहेगा और gate से attach ही हमारा यह window रहेगा तो friends इस प्रकारते हमने इसको 20 वाई 45 सोगाज को plan किया हुआ है नहीं किया है तो नीचा red button पर click करके चनल को subscribe कर लिजिए friends जो भी हम planning करते हैं वो क्लाइंट के अनुसार करते हैं आप भी अपने घर का नक्सा वनवाना चाना करते हैं कॉंटेक्ट नम्मर आपके लिए discussion box में मिल जाएगा थैंक्यू पर बाचिंग में अक्टा के लिए जय हैं जय मारत